Three phase full converter with R L load. R L मतलब रजिस्टर और इंडक्टर जो कि लोड पे कनेक्टेड है। अब इसमें ये इसकी प्राइमरी वाइंडिंग है जो कि डेल्टा की फॉर्म में कनेक्टेड है, ए, बी और सी, जिसे थ्री फेज सप्लाई प्रोवाइड की जाती है। और जो इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग है वो स्टार की फॉर्म में कनेक्टेड होती है। सेंटर में एक पॉइंट एन से ये तीनों वाइंडिंग्स कनेक्टेड होती हैं। ये एन को हम न्यूट्रल से शो करते हैं। ये ए, जिसमें से A first phase, B second phase के लिए और सी थर्ड फेज के लिए। इनके अक्रॉस जो वोल्टेज होगी वी ए, जो एन से बी के बीच में जो वोल्टेज होगी उसे वी बी, और एन से सी के बीच में जो वोल्टेज होगी वी सी से डिनोट करेंगे। ये जो पॉजिटिव ब्लैक कलर के डॉट्स शो किए गए हैं ये हमारे पॉजिटिव शो करते हैं डायरेक्शन को, यानी कि पॉजिटिव शो करते हैं। और यहाँ से हम थ्री फेज सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। देखिए ए के साथ ए कनेक्टेड है, ये बी और ये है सी। यहाँ पे हमारे सिक्स डायो थायरिस्टर्स कनेक्टेड होते हैं, thyristor one, thyristor two, three, four, five, six. और यहाँ पे हमारा होता है रजिस्टर और इंडक्टर लोड पे। और थायरिस्टर वन और टू वन टाइम में कंडक्ट करते हैं, थ्री और फोर वन टाइम में कंडक्ट करते हैं, फाइव और सिक्स वन टाइम में कंडक्ट करते हैं। लेकिन ये एक साथ कंडक्ट नहीं करते। ये एल्हिन के गेट पे एक अल्फा एंगल पे फायरिंग पल्स प्रोवाइड की जाती है, फायरिंग एंगल पे पल्स प्रोवाइड की जाती है जिसपे वो कंडक्ट करते हैं। जिसमें इस टॉपिक में हमने 45 डिग्री का फायरिंग एंगल लिया है कि 45 डिग्री के एंगल पे थायरिस्टर के गेट पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड की जाएगी जिससे वो कंडक्टिंग कंडीशन में आएंगे। सबसे पहले हम इसकी थोड़ी सी वर्किंग देखते हैं। देखिए यहाँ पे इंडक्टर का यूज़ किया है। इंडक्टर का इसीलिए यूज़ करते हैं ताकि जो हमारा करंट है वो आउटपुट करंट कांस्टेंट रहे। अगर किसी भी कंडीशन में हमारा कोई थायरिस्टर कंडक्ट नहीं कर रहा तो इंडक्टर क्या करता है, एनर्जी को स्टोर करता है और उस एनर्जी को यूज़ करता है जब थायरिस्टर कंडक्ट नहीं करते, इसलिए इंडक्टर का यूज़ किया जाता है। और क्या कर, इंडक्टर आउटपुट करंट को स्टेबल रखता है, वो उसको ज़ीरो नहीं होने देता। और इसकी वर्किंग के अकॉर्डिंग देखिए, जब फर्स्ट फेज की सप्लाई जाती है ए से, ए से फर्स्ट फेज की, तो न्यूट्रल से ए के बीच में करंट फ्लो होता है। इसके जो वोल्टेज होगी वी ए होगी, यहाँ से न्यूट्रल से ए के बीच पे कंडक्ट करंट फ्लो होगा। ए से थायरिस्टर वन पे जाएगा करंट। थायरिस्टर वन के गेट पे 45 डिग्री के एंगल पे, फायरिंग एंगल पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड की जाएगी जिससे थायरिस्टर वन कंडक्टिंग कंडीशन में आएगा। ये करंट यहाँ से थायरिस्टर वन से फ्लो होकर जाएगा रजिस्टर और इंडक्टर की तरफ।
अब इस टाइम पे क्या होगा? रजिस्टर और इंडक्टर से पास होके ये करंट जाएगा थायरिस्टर टू की तरफ़। लेकिन सेम वही कंडीशन है कि थायरिस्टर टू पे भी 45 डिग्री के एंगल पे हमें ट्रिगर पल्स प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तब थायरिस्टर टू जाके कंडक्ट होगा। थायरिस्टर वन, थायरिस्टर थ्री और थायरिस्टर फाइव, ये तीनों थायरिस्टर पॉजिटिव साइकिल में वर्क करते हैं। थायरिस्टर फोर, सिक्स और टू ये तीनों नेगेटिव साइकिल में वर्क करते हैं। इनको हम पॉजिटिव ग्रुप ऑफ़ थायरिस्टर्स बोलेंगे, इनको नेगेटिव ग्रुप ऑफ़ थायरिस्टर्स बोलेंगे। ये हमारा फुल converter है। अब ये तो हमारा करंट यहाँ से पॉइंट ए से पास होकर जाएगा सी की तरफ़, जो वोल्टेज होगी वो क्या होगी? वी ए सी ये रहेगी। अब हम दूसरी कंडीशन सेकंड नेक्स्ट फ़ेज़ की बात करते हैं। अब यहाँ से देखिए, सबसे पहले सी से ये करंट फिर से जाएगा यहाँ से न्यूट्रल की तरफ़, न्यूट्रल से ए, ए से थायरिस्टर वन, इस तरह से करंट फ्लो होगा। अब हम नेक्स्ट फ़ेज़ की बात करते हैं। जब नेक्स्ट बी से नेक्स्ट फ़ेज़ जाएगा तो ये करंट फ्लो होगा एन से बी की तरफ़ और बी से थायरिस्टर थ्री की तरफ़। थायरिस्टर थ्री के यहाँ पे आई बी करंट जो कि थायरिस्टर थ्री के अक्रॉस जाएगा, इस टाइम पे थायरिस्टर थ्री कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा जब उसके गेट पे 45 डिग्री के एंगल पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड की जाएगी। ये करंट रेजिस्टर और इंडक्टर से पास होकर जाएगा थायरिस्टर फोर की तरफ़। अब थायरिस्टर फोर भी तभी कंडक्ट करेगा थायरिस्टर थ्री के कंडक्ट करने के बाद जब इसके एंगल, इसके गेट पे 45 डिग्री के एंगल पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड की जाएगी, थायरिस्टर फोर कंडक्ट करेगा और थायरिस्टर फोर से जाएगा ये करंट ए की तरफ़, ए से न्यूट्रल की तरफ़, न्यूट्रल से अगेन बी, इस तरह से फ्लो करेगा। अब इस टाइम में ये जो हमारा करंट फ्लो हो रहा है, जो वोल्टेज होगी वो क्या होगी? बी से पास होके जा रहा है ये ए की तरफ़, तो वी बी ए ये रहेगी हमारी वोल्टेज, इस तरह से कंडक्ट करेगा। अब ये तो हमने किया है कि हम सी में, सी के केस में भी ऐसा ही होगा। सी के केस में यहाँ से सी से पास होगी, सी से जाएगा थायरिस्टर फाइव से थायरिस्टर, थायरिस्टर फाइव से क्रॉस होके जाएगा थायरिस्टर सिक्स की तरफ़, इस तरह से फ्लो होने लग जाएगा। अब हम देखते हैं इनकी जो वोल्टेज होगी, जब थायरिस्टर वन और टू कंडक्ट कर रहे हैं, वन, वन और टू, यानी कि वन और टू ये वाले कंडक्ट कर रहे थे, तो वोल्टेज थी वी ए सी। जब थायरिस्टर थ्री और फोर इस कंडीशन में जो चल रही है, थायरिस्टर थ्री और फोर, तो वोल्टेज है वी बी ए। अब जब फाइव और सिक्स कंडक्ट करेंगे तो करंट क्या सी से फ्लो होना स्टार्ट होगा, सी से जाएगा बी की तरफ फाइव सिक्स में, तो वोल्टेज होगी वी सी बी, यही वोल्टेज रहेगी। अब ये तो हमारी वोल्टेज देख ली हमने।
अब अल्फा एंगल जो कि हमने 45 डिग्री का एंगल लिया है, और ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि थायरिस्टर 1, 3 और 5 पॉजिटिव साइकिल में वर्क करेंगे, 4, 6 और 2 नेगेटिव साइकिल में वर्क करेंगे। इसकी वेवफॉर्म्स के अकॉर्डिंग हमें इसका जो करंट है वो कैसे फ्लो हो रहा है वो क्लियर होगा। ये मैक्सिमम पीक वोल्टेज में ही वर्क करेंगे। देखिए अब हम देखते हैं इसकी वेवफॉर्म्स। सोर्स, सोर्स से हम थ्री फेज सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। देखिए ये हमारा फर्स्ट फेज। अब ये हमने दो वेव्स ले ली हैं इसकी। देखिए ये जो वेव है जो हमने पॉजिटिव ली थी, ये शो कर रही है ए और बी के बीच में वोल्टेज, और ये जो, जो इसके ऑपोजिट में है ये शो करेगी बी और ए के बीच में, यानी कि अगर ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव शो करेगी, ए बी बी ए। इसमें हम क्या लेते हैं, ये हमारी थ्री फेज सप्लाई है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में वर्क करते हैं, इसलिए इसमें टोटल सिक्स वेव्स लेते हैं। ये देखिए ये हमारी नेक्स्ट सप्लाई है, ये हमारी जो वोल्टेज है वो बी और सी पॉइंट के बीच में वोल्टेज है, और इसके ऑपोजिट वाली ये शो करेगी सी और बी की ऑपोजिट, सी और बी की वोल्टेज। थर्ड कंडीशन में ये वाली, ये वाली वेव है, ये हमारी सी और ए की वोल्टेज शो कर रही है, और ये शो करेगी हमारी नेक्स्ट ए और सी की, इसकी ऑपोजिट। देखिए हमने इसमें सिक्स वेव्स ली हैं, हम फुल वेव converter की बात कर रहे हैं तो इसमें सिक्स वेव्स इसलिए ली हैं क्योंकि जो नेगेटिव वाली जो साइकिल्स होती है ना, इसको हम ऊपर ही ले लेते हैं ताकि ताकि कंफ्यूजन ना हो और हमें इजीली हमें समझ में आ सके। हम देखते हैं कैसे। देखिए यहाँ से हमारा फर्स्ट फेस है, ये जो वो, ये जो वेव है ये कौन सी वोल्टेज है, वी सी बी। ये हमारा जब तक हम क्या कहते हैं कि मैक्सिमम पीक वोल्टेज में ही ये वर्क करेगा। मैक्सिमम पीक वोल्टेज देखिए यहाँ से, यहाँ से चेंज हो जाएगी maximum peak voltage, phase change हो जाएगा, फिर यहाँ से यानी इतनी वोल्टेज में ही ये वर्क करेगा, हमारे थायरिस्टर्स हैं वो वर्क करेंगे। अब जैसे 45 डिग्री का एंगल आएगा यहाँ पे थायरिस्टर 6 कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा। देखिए थायरिस्टर 6 हमने क्यों कहा है यहाँ से कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा। देखिए ये जो वेव है ये जो जा रही है ये कौन सी वोल्टेज शो कर रही है, सी और बी के बीच में वोल्टेज, सी और बी के बीच में वोल्टेज। इस टाइम पे थायरिस्टर 6 कंडक्ट करेगा, इस, इस पॉइंट के बाद करेगा, ये अल्फा एंगल है। हम मानते हैं कि इस पॉइंट के बाद थायरिस्टर 6 कंडक्ट करेगा, लेकिन इससे पहले भी तो कोई कंडक्शन रहेगी। तो इस पॉइंट में ये नेगेटिव, नेगेटिव में है, थायरिस्टर 6, 4 और 2 नेगेटिव साइकिल में कंडक्ट करेंगे, 1, 3 और 5 पॉजिटिव में कंडक्ट करेंगे।
इससे पहले थायरिस्टर 5 कंडक्टिंग कंडीशन में रहेगा। ये हम, ये आपको आगे क्लियर हो जाएगा कि किस तरह, क्योंकि ये जो यहाँ पे थायरिस्टर 5 से पहले thyristor 4, thyristor 4 negative cycle में थायरिस्टर 4 कंडक्ट करेगा। इसमें क्या होगा कि जब तक 45 डिग्री की ट्रिगर पल्स नहीं आ जाती तब तक थायरिस्टर 6 कंडक्ट नहीं करेगा और थायरिस्टर 5 तो कंडक्टिंग कंडीशन में रेगुलर ही रहेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि जब नेक्स्ट, जब तक नेक्स्ट मैक्सिमम पीक वोल्टेज की 45 डिग्री की ट्रिगर पल्स नहीं आ जाती तब तक ये थायरिस्टर 5 कंडक्ट करता रहेगा। अब आउटपुट वोल्टेज क्या होगी, देखिए आउटपुट वोल्टेज देखते हैं। अभी इस टाइम में थायरिस्टर 5 और 4 कंडक्ट कर रहे हैं। थायरिस्टर 5 जो कि पॉजिटिव में है, यानी वी सी, 6 कंडक्ट नहीं कर रहा है अभी, यानी वी सी और 4 थायरिस्टर 4 यानी कि ए, तो वोल्टेज क्या होगी, वी, वी सी और ए, वी सी ए वोल्टेज होगी। अब जैसे ही यहाँ पे 45 डिग्री के पास बाद फायरिंग ट्रिगर पल्स आई तो थायरिस्टर 6 ने यहाँ से कंडक्ट करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन thyristor 5 still conducting condition में रहेगा क्योंकि पॉजिटिव साइकिल में कोई भी ट्रिगर पल्स अभी नहीं आई है। तो अब थायरिस्टर 5 और 6 कंडक्ट करेंगे, थायरिस्टर 5 और 6, अब जो वोल्टेज होगी वो होगी वी सी बी, यानी कि जो आउटपुट वोल्टेज होगी वो होगी हमारी वी सी बी। ये यहाँ से डिक्रीज होना स्टार्ट होगी। देखिए इस पॉइंट के बाद क्या हुआ, थायरिस इस पॉइंट के बाद thyristor 1 वी ए बी यहाँ से फेज चेंज हुआ, लेकिन फेज चेंज हुआ तो थायरिस्टर 1 एकदम से कंडक्ट नहीं करेगा, यहाँ से थायरिस्टर 1 कंडक्ट करेगा। ये एकदम से कंडक्ट नहीं करेगा, ऐसा इसलिए हुआ कि जब तक थायरिस्टर 1 के गेट पे 45 डिग्री के एंगल पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड नहीं की जाएगी तब तक थायरिस्टर 1 कंडक्ट नहीं करेगा। जैसे ही 45 डिग्री के एंगल पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड की, थायरिस्टर 1 ने यहाँ कंडक्शन स्टार्ट कर दी। थायरिस्टर 6 तो कंडक्टिंग कंडीशन में है ही ऑलरेडी, क्योंकि अभी थायरिस्टर 6 के नेगेटिव साइकिल में कोई भी ट्रिगर पल्स प्रोवाइड नहीं हुई है। तो थायरिस्टर 1 और 6 इस टाइम पे कंडक्ट करेंगे। थायरिस्टर 1 जो कि पॉजिटिव में है, पॉजिटिव साइकिल में वी ए, और थायरिस्टर 6 यानी कि नेगेटिव साइकिल में बी, वी ए बी। अब जो वोल्टेज होगी वो होगी वी ए बी। और देखिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वी ए बी वोल्टेज होगी, वी ए बी। अब थायरिस्टर 6 इस पॉइंट पे देखिए यहाँ से फेज चेंज हो गया। फेज चेंज होने के बाद थायरिस्टर 6 स्टिल कंडक्ट कर रहा है, क्योंकि यहाँ से हम थायरिस्टर 2 कंडक्टिंग कंडीशन में नहीं आएगा, क्योंकि 45 डिग्री के एंगल पे उसे ट्रिगर पल्स चाहिए उसके गेट पे।
जैसे ही थायरिस्टर टू के गेट पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड होगी, तब हमारा थायरिस्टर टू यहाँ से कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा। और जब तक ट्रिगर पल्स प्रोवाइड नहीं होती, तब तक हमारा जो थायरिस्टर पहले कंडक्टिंग कंडीशन में होता है, वही कंडक्ट करता रहता है। तो यहाँ से थायरिस्टर टू कंडक्टिंग कंडीशन में आ जाएगा इस पॉइंट से। और थायरिस्टर टू कंडक्टिंग कंडीशन में आएगा तो जो वोल्टेज होगी वो क्या होगी? T1 और T2 इस टाइम पे कंडक्ट कर रहे हैं, वो होगी V A C V A C अब यहाँ पे, यहाँ से फेज चेंज हुआ, यहाँ पे थायरिस्टर थ्री कंडक्टिंग कंडीशन में आएगा, थायरिस्टर टू के बाद थायरिस्टर थ्री, लेकिन कब तक? जब 45 डिग्री का एंगल तक ट्रिगर पल्स चाहिए, और जब तक ट्रिगर पल्स नहीं आती तब तक थायरिस्टर वन कंडक्टिंग कंडीशन में रहेगा। और जैसे ही 45 डिग्री के एंगल पर ट्रिगर पल्स आई, थायरिस्टर थ्री कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा इस पॉइंट से, यानी यहाँ से थायरिस्टर थ्री कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा, यानी कि थायरिस्टर थ्री और टू इस टाइम पे कंडक्ट कर रहे हैं। थायरिस्टर थ्री वी बी और thyristor two two C V B C, जो वोल्टेज होगी वो होगी वी बी सी। यहाँ से क्या हुआ? फेस चेंज हुआ, नेगेटिव में नेगेटिव का लेंगे अब हम, यहाँ से फेस चेंज हुआ, एक देखिए एक पॉजिटिव का, फिर नेगेटिव का, फिर पॉजिटिव का, फिर नेगेटिव का, इसलिए ही सिक्स वेव्स लेते हैं। थ्री फेज है लेकिन सिक्स वेव इसलिए लेते हैं ताकि पॉजिटिव में ही हमारा सारा क्लियर हो जाए, हमें नेगेटिव तक जाने की जरूरत ही ना पड़े, यानी नेगेटिव को कैच करने की जरूरत ना पड़े, फुल वेव में ही वर्क कर रहा है। और क्योंकि नेगेटिव वाले भी पॉजिटिव में ही शो हो जाती हैं। अब क्या हुआ, यहाँ से 45 डिग्री का ट्रिगर पल्स आएगा, तब थायरिस्टर फोर कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा। वन टू थ्री फोर सीरीज में चल रहे हैं, देखिए यहाँ से थायरिस्टर फोर, यहाँ से थायरिस्टर फोर नेगेटिव साइकिल में, तो नेगेटिव ग्रुप ऑफ थायरिस्टर से थायरिस्टर फोर कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा। और जो वो थायरिस्टर थ्री और फोर इस टाइम पे कंडक्ट करेंगे तो वोल्टेज होगी V B A, V B A. इस तरह से हमारी आउटपुट वोल्टेज बनती है। देखिए अब यहाँ से अगेन यहाँ से फेज चेंज हुआ, लेकिन थायरिस्टर थ्री तब तक कंडक्ट करता रहेगा जब तक नेक्स्ट थायरिस्टर के गेट पे ट्रिगर पल्स प्रोवाइड नहीं आई। फेज चेंज हो गया है फिर भी वो कंडक्ट करता रहेगा और यहाँ पे थायरिस्टर फाइव कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा इस पॉइंट से। यहाँ से थायरिस्टर फाइव कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा। थायरिस्टर फाइव और फोर, देखिए हमारी कौन सी कंडीशन आ गई, ये वाली कंडीशन, थायरिस्टर फाइव और फोर की कंडीशन आ गई। थायरिस्टर फाइव और फोर कंडक्ट करेंगे और वोल्टेज क्या रहेगी, वी सी ए, ये वाली वोल्टेज। फिर से हमारी वही प्रोसेसिंग चल जाएगी। थायरिस्टर फाइव फोर फाइव के बाद क्या होगा, ये वाली कंडीशन आ जाएगी, थायरिस्टर सिक्स कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा और जो हमारा थायरिस्टर फाइव और सिक्स कंडक्ट करेंगे, वोल्टेज होगी वी सी बी।
इस तरह देखिए ये प्रोसेस फिर से चल गया। इस तरह से ये कंडक्ट करते हैं। अब हम देखते हैं इसकी आउटपुट वेव, आउटपुट करंट क्या होता है। देखिए जो इसका आउटपुट करंट होता है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इंडक्टर कनेक्टेड है। इंडक्टर आउटपुट करंट को क्या होता है, जीरो नहीं होने देता, इसलिए आउटपुट करंट हमेशा कांस्टेंट में रहता है और स्टेबल रहता है। इंडक्टर का यही बेनिफिट है कि आउटपुट करंट को जीरो नहीं होने देता। अगर बाय चांस हमारा कोई थायरिस्टर कंडक्ट नहीं भी कर रहा, तब क्या होता है, इंडक्टर जो एनर्जी इंडक्टर ने स्टोर कर रखी होती है ना, वो उस एनर्जी को इंडक्टर यूज करता है, इसलिए आउटपुट करंट जीरो नहीं होता है, वो स्टेबल रहता है। अब थायरिस्टर वन के अक्रॉस करंट देख लेते हैं। देखिए थायरिस्टर वन सिर्फ इस टाइम से इस टाइम के बीच में कंडक्ट कर रहा है, तो सिर्फ इतने ड्यूरेशन में इसका जो करंट होगा वो आउटपुट करंट के इक्वल होगा। इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में हमारा जो करंट होगा वो आउटपुट करंट के इक्वल होगा। और बाकी था, सिर्फ थायरिस्टर वन के अक्रॉस देखना है, बाकी में आउटपुट करंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब हम ए, जो हमारी आई ए करंट है, जो फर्स्ट फेज था जहां से करंट फ्लो हो रहा था, उस पे जो करंट होगा वो क्या होगा। देखिए सबसे पहले हम देखते हैं सी ए, अगर ए बाद में है, बाद में आ रहा है सी और ए, तो करंट क्या होगा, नेगेटिव में होगा। ये देखिए ए बी ए सी, तो करंट क्या होगा, पॉजिटिव में होगा। और ये बी ए सी ए इस पॉइंट से इस पॉइंट तक करंट क्या होगा, नेगेटिव में होगा। ये इस तरह से हमारा करंट होगा। यहाँ पे सी ए करंट नेगेटिव में, यहाँ से ए बी सिर्फ ए के अक्रॉस देख रहे हैं, ए सी तो करंट क्या होगा, ए, ए से करंट फ्लो हो रहा है तो करंट पॉजिटिव में, और यहाँ बी ए सी ए तो करंट क्या हो जाएगा, नेगेटिव में। देखिए जब ए पहले होगा तो करंट पॉजिटिव में, ए बाद में होगा तो करंट को ले लो नेगेटिव में। सेम कंडीशन बी के, बी के लिए देखिए बी बाद में है, यहाँ पे बी बाद में है तो करंट क्या होएगा, यहाँ पे नेगेटिव में। यहाँ पे और यहाँ बी पहले है तो करंट क्या हो जाएगा, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पॉजिटिव में, और यहाँ फिर बाद में आ गया तो करंट क्या हो जाएगा, नेगेटिव में, सिर्फ बी पॉइंट के अक्रॉस। ये दे इस तरह से ये हमारा आई बी का करंट है। सेम कंडीशन हम सी का करंट ले लेंगे, यहाँ पे करंट हमारा पॉजिटिव में रहेगा, सी पहले आया, यहाँ पे सी बाद में आ गया तो नेगेटिव में चला जाएगा, और यहाँ पे सी पहले आ गया फिर से पॉजिटिव में चला जाएगा। इस तरह से हम अपने करंट को फ्लो, करंट की वेवफॉर्म्स बनाते हैं, आउटपुट वोल्टेज और की हमारी ये वेवफॉर्म्स जो हमने की हैं वो करती है। आउटपुट वोल्टेज की वेवफॉर्म ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपको वेवफॉर्म में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। Thank you.
Thank you for watching this video. More और ज़्यादा वीडियो के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे सब्सक्राइब कर सकते हैं।